पंजावी सिंग सिद्धू मूसेवाला की हत्या में आरोपित लॉरेंस बिश्णोई के होसले अब भी बुलंद हैं। ताजा मामले में लॉरेंस बिश्णोई ने गुरुग्राम के एक स्कूल संचालक को अपहरंग करने की धमकी दी है। बताया जा रहा है कि इस स्कूल संचालक से लॉरेंस बिश्णोई गैंग की ओर से फिरौती की मानगी गई है और नहीं देने पर अपहरंग करने की धमकी देने की बात सामने आई है। वहीं, निजी स्कूल संचालक से कितनी रंगदारी मानगी है। यह बात सामने नहीं आई है। वहीं, जिस तरीके से धमकी दी गई है उससे रंगदारी मानगने का ही मामला लग रहा है। गौर तलब है कि सिद्धू मूसेवाला हत्याकान में अब सोनीपत कनेक्शन मिला है। सोनीपत पुलिस ने CIE के साथ मिलकर रात भर जिले में च्छा पिमारी की है। आरोप है कि पंजाबी गायक मूसेवाला की हत्या में सोनीपत की शूटर भी शामिल रहे हैं। अब तक रामकरन और लारेंस बिशनोई गैन के एक-एक शूटर की पहचान हुई है। इनको दो औन्य साथी शूटर के भी सोनीपत में होने का संदे है। ऐसे में आरोपितों की धर पकड के लिए ताबर तोर छा पिमारी की जा रही है। आपके इस मामले में क्या विचार कमेंट में बताएं चैनल को सब्सक्राइब करें।